अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो पिछले टॉपिक से रिलेटेड टॉपिक है hybridization से। तो अब हम उसकी सेकंड टाइप पढ़ेंगे sp2 hybridization। तो sp2 hybridization क्या होती है, तो आते हैं पढ़ते हैं मिलकर। sp2 hybridization जो है, अगर इसकी डेफिनेशन तो mixing of one s and two p orbitals to give three equivalent hybrid orbitals of same shape and energy। ठीक, क्या मतलब है कि एक s और दो p orbital जब आपस में मिक्सअप होते हैं एटॉमिक ऑर्बिटल, तो आपके पास थ्री हाइब्रिड ऑर्बिटल्स मिलते हैं जो बिल्कुल आइडेंटिकल इन शेप होते हैं, सेम एनर्जी उनकी होती है। ठीक है, तो इनको हम क्या कहते हैं, sp2 hybridization। और जो आपको ऑर्बिटल्स sp2 hybridization के नतीजे में मिलते हैं तो उनको हम क्या कहते हैं, sp2 hybrid orbitals. क्योंकि यहाँ पर आप डिफ्रेंशिएट नहीं करते, कर सकते कि ये s ऑर्बिटल है या p ऑर्बिटल है, तो इनको हम कलेक्टिवली एक नाम दे देते हैं, कॉमन नेम दे देते हैं sp2 hybrid orbitals. तो एग्जाम्पल की तरफ जाते हैं। इथीन आप लोगों ने पढ़ा होगा, ठीक है, C H two C H two, carbon carbon double bond है, ठीक है, यानी एक पाई बॉन्ड है कार्बन के दरमियान और एक इनमें सिग्मा बॉन्ड है, और बाकी कार्बन ने दो सिग्मा बॉन्ड हर हाइड्रोजन से बनाए हैं। कार्बन कार्बन के दरमियान एक सिग्मा बॉन्ड है और हर कार्बन ने दो हाइड्रोजन के साथ क्या बनाए हुए हैं, सिग्मे, दो सिग्मा बॉन्ड बनाए हुए हैं। तो अब आते हैं, अगर कार्बन की हम उसी तरह इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करें, मैं डायरेक्ट एक्साइटेड स्टेट पर चला जाता हूं, तो वन एस टू, चलो हम ग्राउंड स्टेट उसकी पहले देख लेते हैं, ये ग्राउंड स्टेट है, ठीक है। और जब ग्राउंड स्टेट से कार्बन एक्साइटेड होता है रिएक्शन के लिए तो एक इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र हो जाता है टू एस से टू पी में, तो फिर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एक्साइटेड स्टेट में बन जाती है one S two, two S one and two P three हो जाती है। ठीक है, ये कौन सी स्टेट हो गई? एक्साइटेड स्टेट। तो ये एक्साइटेड स्टेट हो गई। अब एक्साइटेड स्टेट में के बाद हम जब देखते हैं कार्बन, तो ये स्ट्रक्चर है इथीन का। ठीक है, तो यहाँ पर जो है डबल बॉन्ड से जाहिर होता है कि एक पाई बॉन्ड है, यानी उनकी साइड वाइज ओवरलैप हुई है, तो पाई बॉन्ड को हम hybridization में नहीं गिनते। तो बाकी कितने बचे बॉन्ड्स? सिग्मा बॉन्ड है तीन, एक कार्बन कार्बन के दरमियान हर कार्बन का यानी दूसरे कार्बन के साथ, और दो उसने हाइड्रोजन एटम्स के साथ बनाए हुए हैं सिग्मा बॉन्ड दो, तो टोटल सिग्मा बॉन्ड कितने हो गए? थ्री, यानी इसके तीन एटॉमिक ऑर्बिटल्स hybridization के प्रोसेस में गए हैं। तो वो तीन एटॉमिक ऑर्बिटल जो हैं वो एक एस होगा लाजमन और दो पी होंगे। क्यों? क्योंकि एस ऑर्बिटल कभी भी साइड वाइज ओवरलैप नहीं कर सकता, वो हमेशा हेड टू हेड ओवरलैप करेगा। ठीक है, यानी लीनियर ओवरलैप करेगा, वो कभी भी पैरेलल ओवरलैप नहीं करेगा, वो सिग्मा बॉन्ड ही बनाएगा। तो अब hybridization जो हुई है वो उसमें एक टू एस, ठीक है, और दो टू पी। अब ये पी कोई सी भी हो सकते हैं, P X, P Y, P Z में से। ठीक है, तो ये जब hybridization के प्रोसेस में गए तो यहाँ पर आपको इक्विवेलेंट तीन equivalent S P two hybrid orbitals मिले, यानी एक एस और दो पी ऑर्बिटाल्स की hybridization हुई और आपको sp2 hybrid orbitals मिले। ठीक है, अब स्ट्रक्चर बनाते हैं। यहाँ तक आप लोगों ने नोट कर लिया होगा, तो इसको हम साफ करते हैं।
तो हर कार्बन ने पहले कार्बन कार्बन का, ठीक है, ये वो बन गया। अब हर कार्बन ने हाइड्रोजन के साथ, ठीक है, अब एक अनहाइब्रिड ऑर्बिटल बचा, वो अपने ही पी आर, वो अपने ही स्ट्रक्चर शेप में रहेगा, ठीक है, हाफ फील्ड। तो ये आपस में क्या कर लेंगे, साइड वाइज ओवरलैप कर लेंगे और ये पाई बॉन्ड बना लेंगे। जो अनहाइब्रिड ऑर्बिटल बचेंगे एक एक हर कार्बन पर वो साइड वाइज ओवरलैपिंग कर लेंगे। अब देखते हैं, अब यहाँ पर अगर एस करेक्टर हम देखें तो एस करेक्टर हमें क्या मिलेंगे, यानी ये अगर हम वो करें तो 33% समथिंग 33.33 आपको क्या मिलेंगे परसेंट एस करेक्टर इसमें, और 66.66 इसको मैं, ठीक है, परसेंट आपको पी करेक्टर मिलेंगे, ठीक है। <clears throat> ये करेक्टराइजेशन हम क्यों करते हैं, करेक्टर क्यों मालूम, क्योंकि अब जैसे आपके पास एक छोटा लड्डू है और दो बड़े लड्डू हैं, जब उनको आप मिक्सअप करते हैं, आपको कहा जाता है कि इनको मिक्सअप करें, तोड़ दें और फिर इनसे लड्डू बनाएं, तो फिर क्या होता है, सबकी साइज़ छोटी हो जाती है। जो एस की है वो तो छोटी थी, पी की साइज़ थोड़ी सी बड़ी थी, दो बड़े लड्डू थे, उनको पी ऑर्बिटल्स गिने, एक एस ऑर्बिटल। तो जब आप मिक्सअप करते हैं और फिर उनसे इक्वलेंट साइज़ के लड्डू बनाते हैं तो सब क्या हो जाते हैं, सेम साइज़ के आ जाते हैं, लेकिन वो पी से छोटे होते हैं और एस से थोड़े बड़े होते हैं। तो यहाँ पर आपके पास क्या हो जाएगी, ये बॉन्ड लेंथ शॉर्टर हो जाएगी as compare to sp3 hybridization. वहाँ पर क्योंकि 25% एस करेक्टर थे और 75% पी करेक्टर थे, ठीक है। तो यहाँ पर ये बॉन्ड लेंथ क्या हो जाएगी, सी एच की हम वो करते हैं तो ये शॉर्टर हो जाएगी, ये हो जाएगी नाइन एंगस्ट्रॉम, वहाँ, वहाँ पर 1.0 क्या थी, 1 थी, 1.10 थी। यहाँ, यहाँ पर आप देखें bond length, C H bond length क्या हो गई, डिक्रीज हो गई 1.10 एंगस्ट्रॉम जो sp3 में थी, यहाँ पर 1.09 एंगस्ट्रॉम हो गई। और ये जो बॉन्ड एंगल है, ठीक है, ये हो जाएगी 120 डिग्री, ये इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है। sp2 hybridization में बॉन्ड एंगल 120 डिग्री हो जाएंगी और बॉन्ड लेंथ जो है वो डिक्रीज हो जाएंगी, ठीक है। तो C H bond length 1.09 angstrom हो जाएगी और सी सी बॉन्ड लेंथ ये क्या हो जाएगी, वहाँ पर 1.54 थी, यहाँ पर 1.33 या कहीं पर 1.34 एंगस्ट्रॉम लिखा होगा, तो इसके दरमियान आ जाती है सी सी बॉन्ड लेंथ। देखिए बॉन्ड लेंथ डिक्रीज हो गई, ठीक है। तो ये ओवरऑल आपकी क्या थी sp2 hybridization. इसमें हम आगे जाकर और एग्जाम्पल भी पढ़ेंगे sp2 hybridization. जब हम कंपैरिजन करेंगे मुख्तलिफ मालिक्यूल्स की hybridization का, तो वहाँ पर आपको sp2 hybridization की और एग्जाम्पल भी कराएंगे। तो यहाँ तक अगर कोई कंफ्यूजन है, कोई क्वेश्चन आपके जहन में आ रहा है तो आप पूछ सकते हैं comments box में। इसके अलावा हमें फॉलो कर सकते हैं फेसबुक पेज पर by the name of chemistry concepts, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन।